हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, IGNOU ने जनवरी 2022 सेशन के एडमिशन की डेट को एक बार फिर से आगे बढ़ा दिया है। ये रिकॉर्ड सातवीं बार ऐसा हो रहा है कि IGNOU ने एडमिशन की डेट को आगे बढ़ाया है। सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ के बारे में बता देता हूँ, फिर आगे की बात बताऊँगा। ये न्यूज़ बिल्कुल ही ऑथेंटिक न्यूज़ और सही न्यूज़ है कि IGNOU ने एडमिशन की डेट को आगे बढ़ाया है। आप ये देख सकते हैं, ये IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट है ignou dot A C dot in. ये हमारे IGNOU के किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए एक ऑथेंटिक सोर्स होता है जिस पर हम भरोसा कर सकते हैं। इसमें जब जैसी स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, अलर्ट सेक्शन है। अलर्ट सेक्शन में जितने भी new updates हैं IGNOU के वो सभी आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर जो ऊपर के आपको दो अपडेट्स नए नए दिख रहे हैं, इसमें देखिए मैं आपको पढ़कर बताता हूँ क्या लिखा हुआ है। Online admission link for online programs for January 2022 session is open till 31 March 2022। और इधर क्या लिखा हुआ है वो पढ़ के बताता हूँ अब आपको। Online admission link for ODL programs for January 2022 session is open till 31 March 2022। यानी ये न्यूज़ बिल्कुल ही पक्की है कि दोनों प्रोग्राम्स, दोनों मोड के लिए, ऑनलाइन मोड और ओडीएल मोड, दोनों ही मोड के लिए जो एडमिशन की डेट है जनवरी 2022 सेशन के लिए वो अभी तक ओपन है। कब तक? 31 मार्च तक। तो दोस्तों ऐसा हो सकता है कि 31 मार्च के बाद ये डेट आगे ना बढ़े। तो अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया है, एडमिशन लेने के बारे में सोच रहे थे, किसी कारणवश नहीं ले पा रहे थे, लाइक डॉक्यूमेंट इकट्ठे नहीं हो पा रहे हैं, या फिर सोच में है कि इस प्रोग्राम में एडमिशन ले या उस प्रोग्राम में एडमिशन ले। तो दोस्तों अगर ऐसी कोई कन्फ्यूज़न है कि इस टाइम ले या नेक्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन ले, तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। कमेंट में आप कोई से भी अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं बिल्कुल रिप्लाई दूंगा आपको। मैं किसी भी कमेंट को ऐसे नहीं छोड़ता हूं, क्योंकि स्टूडेंट्स को और कोई सोर्स नहीं है, वो बेचारे बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि क्या करें, इसलिए मैं सभी कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं। तो आप मुझसे कमेंट में कुछ भी पूछ सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम हो आपको। दूसरा, मैं यहाँ पर एक और जानकारी देना चाहता हूँ। यहाँ पर ब्रैकेट में कुछ लिखा हुआ है, उसके बारे में आपको बता दूँ। यहाँ लिखा हुआ है, देखिए, except certificate semester based and merit based program. यानी कि जो ये एडमिशन है दोस्तों, ये सिर्फ रेगुलर, मतलब जो रेगुलर है, जो नॉर्मल कोर्सेज हैं उनके लिए है। जो सर्टिफिकेट बेस्ड होते हैं, सर्टिफिकेट बेस्ड कोर्स IGNOU बहुत सारे चलाता है, जैसे कि मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई है अभी जो 2022 में नए नए सर्टिफिकेट कोर्स लॉन्च हुए हैं, लाइक फूड प्रोसेसिंग का सर्टिफिकेट कोर्स है, agriculture में है, Rural Development में सर्टिफिकेट कोर्स है। सर्टिफिकेट कोर्स IGNOU का छः महीने का होता है, बहुत ही कम मतलब फीस पे होता है और इसमें आपको अच्छा नॉलेज दिया जाता है। तो उस जो सर्टिफिकेट कोर्स है उसके लिए एडमिशन क्लोज है। Semester based and merit based program है, उनके लिए जो मतलब एडमिशन है वो अब क्लोज हो सकी है, हो चुकी है। नॉर्मल जो प्रोग्राम्स है लाइक बीएससी, बीए, मतलब इनके लिए अभी तक ओपन है थर्टी फर्स्ट मार्च तक, तो आप एडमिशन ले सकते हैं। वही सेम चीज़ इधर भी लिखा हुआ है ओडीएल के लिए। ओडीएल बता देता हूँ, ओपन डिस्टेंस लर्निंग ओडीएल का फुल फॉर्म है, और ऑनलाइन आपको पता ही है। दोनों में डिफरेंस भी बता देता हूँ ब्रीफ में। ओडीएल में क्या होता है कि सैटरडे और संडे को आपको मतलब स्टडी सेंटर पे विजिट करना पड़ता है, या किसी भी काम के लिए आपको अपने रीजनल सेंटर विजिट करना पड़ेगा, लाइक असाइनमेंट जमा करना हो, प्रोजेक्ट्स या कोई असेसमेंट हो, तो उसके लिए भी आपको अपने स्टडी सेंटर पे विजिट करना पड़ेगा। इसमें स्टूडेंट और टीचर का भी इंटरेक्शन होता है कई बार, लेकिन ऑनलाइन प्रोग्राम्स दोस्तों फुल्ली ऑनलाइन होता है। मतलब इसके लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस आपके पास एक लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन होना चाहिए स्टडी मटेरियल को एक्सेस करने के लिए। टीचर का भी जो इंटरेक्शन होता है स्टूडेंट्स के साथ, असाइनमेंट, प्रोजेक्ट, असेसमेंट कुछ भी देना हो, होमवर्क कुछ भी देना हो, वो टीचर और स्टूडेंट एक दूसरे के साथ वर्चुअली इंटरेक्ट करते हैं, उनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये ऑनलाइन प्रोग्राम्स है, और जो मैंने अभी ओडीएल बताया ओपन डिस्टेंस लर्निंग वो। अब मैं इसमें बता देता हूँ दोस्तों कि इसका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है बहुत ही सिंपल है दोनों का। मैं बहुत बार बता चुका हूँ रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में, मतलब मैंने वीडियो भी बनाया है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के ऊपर काफ़ी डिटेल में कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, और बहुत ही अच्छे से समझाया, जाकर देख सकते हैं आप, चैनल पर है। तो देखिए ये जो यहाँ पर डेट आ रही है दोस्तों, अभी भी पुरानी वाली डेट आ रही है 25 मार्च, मतलब इन्होंने अपडेट नहीं किया है। लेकिन मैं बता दूं, मैंने इनका ट्विटर हैंडल भी चेक किया था, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल IGNOU का, उस पर भी इन्होंने जानकारी दी है कि अभी जो डेट है वो बढ़ा दी गई है थर्टी फर्स्ट मार्च तक, यानी अभी आपके पास टाइम है। आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, छब्बीस तारीख है, अभी आपके पास पूरे मतलब चार पाँच दिन हैं, आप कर सकते हैं। और देखिए ये रेड में एडमिशन मतलब कुछ जानकारी लिखी हुई है। बहुत सारे एसटी और एससी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, उनको ये कन्फ्यूज़न रहता है, मैं उनका कन्फ्यूज़न ये दूर करना चाहता हूँ। यहाँ पर देखिए, अगर क्या होता है कि कोई एसटी या एससी कैटेगरी का स्टूडेंट दो प्रोग्राम में एडमिशन ले चुका है, IGNOU के दो प्रोग्राम में एडमिशन ले चुका है, ऐसा हो सकता है। कई स्टूडेंट्स को ये भी कन्फ्यूजन रहता है कि मैं दो प्रोग्राम में एडमिशन ले सकता हूँ कि नहीं। हाँ, ले सकते हो। किसी भी मतलब ओपन लर्निंग वाले प्रोग्राम में किसी भी यूनिवर्सिटी से आप दो मतलब कोर्सेस में एक साथ साइमल्टेनियसली एडमिशन ले सकते हो। तो क्या होता है कि कई बार एसटी और एससी कैटेगरी के स्टूडेंट दो प्रोग्राम्स में एडमिशन ले लेते हैं, और IGNOU में एक सुविधा है एसटी एससी स्टूडेंट्स के लिए कि वो फ़ी एग्जम्पशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी जो उन्होंने फ़ी भरा है वो वापस हो जाती है। तो अगर मान लीजिए कोई S T S C category का स्टूडेंट है और वो फ़ी एग्जम्पशन में छूट लेना चाहता है और उसने दोनों ही कोर्सेज में फ़ी एग्जम्पशन के लिए अप्लाई कर दिया, तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ IGNOU दोनों ही एप्लीकेशन को कैंसिल कर देगा, जीरो रुपये देगा आपको रिफंड में, और दोनों के दोनों एडमिशन को भी कैंसिल कर देगा। ऐसा बिल्कुल भी गलती मत करना, कभी भी ऐसा नहीं करना है अगर आप S T S C category से बिलोंग करते हैं।
सिर्फ एक ही प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना, फ़ी रिफंड के लिए, दोनों के लिए नहीं करना है। अब मैं यहाँ पर जो ऑनलाइन प्रोग्राम्स है और जो ओडीएल मोड है, मतलब ऑनलाइन मोड और ओडीएल मोड, दोनों में एक छोटा सा डिफरेंस है, वो बता देता हूँ। डिफरेंस कहाँ पर आ रहा है वो मैं बताता हूँ। डिफरेंस है दोस्तों फ़ी पेमेंट को लेकर। आप जो ओडीएल मोड है उसका फ़ी स्ट्रक्चर देखेंगे, फ़ी पेमेंट देखेंगे, वो डिफरेंट है थोड़ा, और जो ऑनलाइन मोड है उसके लिए फ़ी पेमेंट का जो स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट है। देखिए ये मैंने जो वेबसाइट ओपन किया है ये है ओडीएल मोड के लिए, ओपन डिस्टेंस लर्निंग के लिए। तो इसमें जो फ़ी पेमेंट है इसमें देखिए सिक्स जो हमारा पॉइंट है उसमें क्या लिखा हुआ है, क्रेडिट कार्ड मास्टर या वीज़ा, डेबिट कार्ड मास्टर या वीज़ा, नेट बैंकिंग और यूपीआई। देख रहे हैं आप इस पॉइंट को, यूपीआई, यू, मतलब ये जो यूपीआई वाला ऑप्शन है ये आपको ऑनलाइन वाले जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है उसमें नहीं दिखेगा। देखिए ये फिफ्थ पॉइंट में सिर्फ यहाँ तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, credit card, debit card, net banking, और यहाँ क्या दिया हुआ है, credit card, debit card, net banking, UPI. तो जो ये डिफरेंस है मतलब ओडीएल और ऑनलाइन में, तो एक ये मेजर डिफरेंस है कि ऑनलाइन प्रोग्राम्स के लिए जो फ़ी पेमेंट है वो तीन तरीके से होती है, और जो ओडीएल प्रोग्राम्स हैं ओपन डिस्टेंस लर्निंग के, उनके लिए फ़ी पेमेंट कितने तरीके से होती है, चार तरीके से। और जो एक मेजर डिफरेंस दोस्तों ये है ऑनलाइन प्रोग्राम्स में और ओडीएल प्रोग्राम्स में कि जो मान लीजिए आपने एक बार एडमिशन ले लिया ओडीएल में, तो आप अगर एडमिशन को कैंसिल करते हैं तो उसमें IGNOU आपको पूरा पैसा नहीं लौटाएगा, वो आपका कुछ पैसा कट करके डिडक्ट करके आपको वापस देगा। इसमें अच्छे से बताया हुआ है कि अगर आप मतलब एडमिशन मतलब लेने जो डेट है, कैंसिलेशन की डेट है, इससे पहले करते हैं, इसके बाद में करते हैं, तो क्या-क्या प्रोसेस है वो देख लीजिए आप, यहाँ नीचे दिया हुआ है। इसके अलावा मैं बताना चाहता हूँ कि जो ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ओडीएल के लिए, इसके लिए आपको दो सौ रुपये का एक फ़ीस देना पड़ता है, जो एडमिशन कैंसिल करने पे नहीं मिलता वापस, वो वाली फ़ीस नहीं मिलती रजिस्ट्रेशन वाली। बाकी जो कोर्स के लिए आपने फ़ी दिया है तो वो उस कट कर कुछ आपके पास वापस आ जाती है। और जो ऑनलाइन प्रोसेस है उसमें रजिस्ट्रेशन की कोई फ़ीस नहीं है दोस्तों, सिंपल आप अपने डिटेल से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर click here for new registration पर क्लिक करेंगे, आप अपने बेसिक डिटेल को डाल करके यहाँ पर जैसे अपना नाम, फादर नेम और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ऐसी ऐसी डिटेल डालकर आप एक सिंपल सा रजिस्ट्रेशन करके फिर अपने मतलब प्रोसेस को, एडमिशन प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हो। और यहाँ पर डॉक्यूमेंट दिया हुआ है, बहुत अच्छे से हर चीज़ डिटेल लिखी हुई है, बस आपको समझने की ज़रूरत है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्कैंड फोटोग्राफ चाहिए, साइज भी बता रखा है कि सौ के बी से छोटा डालना है। कई बार स्टूडेंट इसको भी नहीं पढ़ते और पढ़ जानने के बाद भी वो अपलोड करने की कोशिश करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है भैया। आपको स्कैंड फोटोग्राफ डालना है, स्कैंड सिग्नेचर डालना है, जो जिसका साइज फोटोग्राफ और सिग्नेचर दोनों का सौ के बी से छोटा होना चाहिए। जो आपका एज प्रूफ लगेगा, एज प्रूफ में क्या लगा सकते हो, टेंथ क्लास के मार्कशीट, और उसका भी साइज दो सौ के बी से छोटा होना चाहिए। क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट अपना एजुकेशनल, जैसे ग्रेजुएशन में एडमिशन ले रहे हैं तो ट्वेल्थ का लगेगा, और एमए वगैरह में ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन का लगेगा, उसका साइज भी दो सौ के बी से छोटा होना चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कुछ है देना चाहते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। सर्ट और ये तो देना पड़ेगा, अगर S T S C O B C category से हैं तो वो देना पड़ेगा उसके लिए, मतलब उसका भी साइज दो सौ के बी है। बी पी एल सर्टिफिकेट है वो भी दे सकते हैं अगर आप बिलो पॉवर्टी लाइन है तो, उसका भी साइज क्या होना चाहिए डॉक्यूमेंट का, दो सौ के बी से छोटा। तो ये छोटे छोटे डिटेल्स हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये दोनों के लिए सेम है, जो ओडीएल मोड है और जो क्या कहते हैं कि ऑनलाइन मोड है, वो दोनों के लिए सेम है ये सारे चीज़ें। और दूसरा मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों, ये जो रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो इसकी डिटेल कहाँ आएगी, तो ये आपको बाई एसएमएस भी आएगा और ईमेल भी आएगा। जो इसमें मोबाइल नंबर डालोगे, जैसे दिखा देता हूँ यहाँ पे, जो ये मोबाइल नंबर डालोगे यहाँ पे, तो इस मोबाइल नंबर पर आपको एसएमएस आएगा और जो ईमेल एड्रेस डालोगे उस पर एक ईमेल आएगा। तो आपकी डिटेल जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर आता है। आप ये रेड में देख रहे हैं, ये जितना भी रेड में लिखा हुआ है ये डिटेल मतलब मैंडेटरी डिटेल है, स्टेरिक का मार्क लगा हुआ है रेड कलर का, ये मैंडेटरी है। और एक बार आपने ये भर दिया तो ये चेंज नहीं होगा। जैसे यूजर नेम बार बार चेंज नहीं होता, एप्लीकेंट नेम, आपका एप्लीकेंट नेम मतलब नाम कैसे चेंज होगा, आपने जो भरा है वही। अगर कुछ गलती कर दी तो दोबारा आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें थोड़ा ध्यान में रखना है दोस्तों। अब मैं बात करता हूँ कि अब दूसरे स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है जो ऑलरेडी जनवरी में एडमिशन ले चुके हैं। तो बताना चाहता हूँ स्टूडेंट्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा आक्रोश और गुस्सा बढ़ता जा रहा है। मुझे भी बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मिले हैं और बहुत सारे मतलब ऐसे लोग मैसेज भी कर रहे हैं कि उन, उन्होंने तो जनवरी में एडमिशन ले लिया, अभी तक उनके पास स्टडी मटेरियल नहीं आया है, उनकी पढ़ाई कब स्टार्ट होगी, और उनके मन में बहुत तरह के क्वेश्चन चल रहे हैं। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ इसके पीछे दो रीज़न हो सकता है कि IGNOU बार बार डेट को क्यों आगे बढ़ा रहा है। पहला रीज़न तो ये है कि मतलब पेंडेमिक के चलते बहुत सारे स्टूडेंट अपने डॉक्यूमेंट इकट्ठा कर पाने में असमर्थ रहे हैं, तो उनको एडमिशन देना चाहता है IGNOU और चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट एडमिशन ले सके, ये हो सकता है। या दूसरा ये भी हो सकता है कि IGNOU ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है, क्योंकि ज़्यादा डेट को आगे बढ़ाएंगे तो ज़्यादा लोग एडमिशन लेंगे, ज़्यादा लोग एडमिशन लेंगे तो ज़्यादा पैसा आएगा। तो ये सारी ऐसी तरह तरह की बातें हैं जो सोशल मीडिया पे चल रही है, मतलब अलग अलग ग्रुप्स में ये बातें चल रही हैं। तो ये थोड़ा मैं चाहता था आपको बता दूं, और आपको आई होप कि ये सारा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल है, फिर भी कोई दिक्कत आती है आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।